नमस्ते दोस्तों आपका हमारी यूट्यूब चैनल बिगनर जब रोस्टू स्टॉक मार्केट में स्वागत है आज हम आपके लिए दो मैटल सेक्टर के शेर लेकर आई हैं दोनों ही शेर बहुत शांदार हैं दोनों का track record बहुत अच्छा है दोनों की range भी ठीक है सौरपे से नीचे ही है दोनों ने बहुत अच्छी return दी है पास्ट में और दोनों पर बजार विशेशक उसाहित हैं किसी तरह की कोई negative news नहीं है इनमें दोनों की management भी अच्छी है, experienced है, जानी मानी है, portfolio share है, हमने यह share बहुत पहले से 4-5 वारे बताए हैं और इन्होंने बहुत अच्छी return दी है, हमारे बताने के बाद भी बहुत अच्छी return दी है इन्होंने, तो आप इन पर विचार कर सकते हैं, तो दोस्तों, इससे पहले के हम start करें, आप से हमारा अनुरोद है, कि अगर आपको हमारे द्वारा बनाएगे वीडियो के content से पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज आप हमारे चैनल को subscribe कर लें, अगर नहीं किया अब तक तो, और अगर आप facebook पे हैं, तो आप page को follow कर लीजिए, इनकी मेनत अगर अच्छी लगती है, वाजिब लगती है, तो आप like कीजिए, और share भी कीजिए, share अपने colleagues और friends में कीजिए, WhatsApp ग्रूप पे कीजिए, Telegram ग्रूप पे कीजिए, तो चलिए शुरू गात करते हैं, हम बात करेंगे Lloyds Engineering Works, Lloyds Steel Industries, लाइड स्टील इंडस्ट्रीज मुख्य रूप से हाइडरो, कार्बन, क्षेतर, तेल और गैस, इसपात संयंतरों, बीजली संयंतरों, परमानू संयंतर, वाइलरों और ट्रंकी परियोजनाओं के लिए भारी उपकर्न, मशीनरी और परनालियों के डिजाइन भी निर्मान और कमिशनिंग में लगी हुई कंपनी है, आपके याद आ गया होगा, हमने कई बार बनाया है इसके, बजार का कार 10,240 क्रोड है, अच्छी खासी कंपनी हो गई है, अब ये, कीमत 89 रुपीज है, बावन भीक हाई एंड लो 92 रपे और 33 रपे है, पी 139 है, डिविडेंट 0 2.22 परसेंट है, रिटर्न और कैपिटल इंप्लाइड 23.60 परसेंट है, जो बहुत अच्छी है, मैटल क्षेतर में 23.60 का होना बहुत अच्छा है, रिटर्न और एकुटी 26 रवे, 26.50 परसेंट है, जो बहुत अच्छी माननी जाएगी, फेस वेल्यू एकर प्या है, कंपनी ने पिछले पांच वर्षों में 94.20% की CAGR से profit growth दिखाई है, पांच वर्ष से लगातार, ये पांच वर्ष की CAGR बता रहे हैं हम आपको, अच्छा dividend देती है company, बहुत अच्छा dividend है ये, company की working capital requirement 382 दिन होती थी, जो वो 142 दिन रह गई, तो metal के share है, इनमें working capital requirement तो जारा दिन की होती है, लेकिन 382 दिन से अगर 142 दिन की रह गई है, तो इसको interest की बच्चत होगी, लेकिन ये पहले से ही debt-free company है, thermex, Jupiter baggage, इसके peer companies मानी जा सकती है, company बहुत अच्छे तिमाहियों और वार्षिक नतीजे पेश कर रही है लगातार, तीन साल की parameter देखते हैं इसके, तीन साल की CAGR sale है जो वो 207% है दोस्तों, 207% और profit growth है जो, वो तो 442% है, तीन साल की CAGR profit growth 442% है, देख देखके आंखे भटी रह जाती है, stock price CAGR 207% है तीन साल का, ये भी बहुत जादा है, जिस जो FD पे हमें 7% मिलता है, वो 207% है, तीन वर्ष की return on equity 22% है, जो बहुत ही अच्छी है, average तीन साल की है, जो वो 20% है, reserve 15 क्रोड के हैं और zero debt company है, कोई इस पे loan नहीं है, कोई कर जानी है, promoters की भी अच्छी खासी भागेदारी है, 57.25% है, FII 2.12% है, DII 0.14% है, public के पास 40.45% है, अगर इतनी छोटी company के अंदर FII ने 2.12 प्लस 14, 2.26% की equity है, qualified institutional investors की, तो ये अच्छे sign ही मनने जाएंगे, price 89 है, एक महिन्य में 23% और तीन महिन्य में 40%, एक वर्ष में 170%, तीन वर्ष में 25,65%, पांच वर्ष अगर किसी ने रखे होंगे तो, 16,136% का return दिया है, तो दोस्तों, इसके ग्राकों की अगर आप list देखेंगे, इस company के, जो मैंने जान बुझ के बाद में रखे हैं, ताके आपका इस पर वरोसा बन सके, इसके ग्राकों में है, कोचीन शिप्यार्ड, गोवा शिप्यार्ड, भार्त पेट्रोलियम, कोर मंडल गेल, फिनोलेक्स, इंडियन ओइल, एचपी, अधित्य बिल्डाव, उतकर, उडिसा के अंदर है, एलुमिनियम, एक साल की फोरकास्ट, एक बहुत ही शांदार फोरकास्टिंग कंपणी ने 122 रपे दिये, और 5 वर्ष की 253 रपे दिये, फोरकास्टर भी इसके उपर बहुत बुलिश है, हमारी टीम इस शेर पर बहुत बुलिश है, और 2 साल में 175 रपे तक जा सकता है, ऐसा, तो दोस्तों कोई भी नवेश करने से पहले अपने वितिया सलागार की राए ले ले, यह छोटी कमपणी है, इसके अंदर निवेश भी थोड़ा करना चाहिए, तो दोस्तों एक और शेर है हमारे पास, जिसकी हम बात करेंगे, यह शेर है, सेंचरी एक्स्ट्रूजन लिम्टर्ड, सेंचरी एक्स्ट्रूजन लिम्टर्ड, इसका BSE कोड है, 5000083, 5000083, सेंचरी एक्स्ट्रूजन लिम्टर्ड, अलुमिनियम एक्स्ट्रूडेंट उत्पाद पावर ट्रांस्मिशन और डिस्ट्रिबूशन लाइन हार्डवेर बनाती है बेवसाई अब लोकन कंपनी एक हजार से साथ हजार श्रिंकला के मिश्र दातों की पूरी श्रिंकला सभी प्रकार के नरम मद्यम उच्शक्ति वाले मिश्र दातों में अलुमिनियम एक्स्ट्रूजन का उत्पादन करती है उत्पाद प्रोफाइल है इसके देख लेते हैं उद्योगी केंटिना ट्यूब केवल स्पोर्ट्स चैनल एक्ट ट्यूटर बाड़ी समान कौन इंच सीरी जाईए फ्लूटेड राउंड ट्यूब भी आधी भी बनाती है यह आर्किटेक्चरल में देखें तो एलड्राप्स, कार्नर सेक्षन, कंटेन चैनल, डूर क्लोजर, डूर हैंडल आदी प्रिवान और सरनचनातमत में देखें तो फ्लूटेड स्ट्रिप्स, गार्निश रेल, जोडस, बाटर चैनल, टाप हैड्स, स्ट्रेप, एजिक्स पावर टी एंड, डी के लिए हार्डवेर, ए, बी केवल, साहे कुपकरन, और हार्डवेर, एलुमिनियम फैबरिकेटर, गटकादी, मिशर दातू, वी निर्मान क्षमता, CEL के पास, खड़कपुर, पस्चिम बंगाल में 15,000 मेटरिक टन बनाने का इसकी एक बी निर्मानि काई है, इसके गराक देख लेते हैं, कमपनी के पास 500 से अधिक परतिष्टित गराकों का पोटफोलियो है, कमपनी ने 30 वर्ष पुराने गराकों को भी बनाई रखा है, ये कमपनी की विशेशकिता है, मार्किट कैप 227 क्रोड है, माइक्रो कैप कमपनी है, बहुत छोटी क रिटर्न ओन कैपिटल इंप्लाइट 17.10 है, रिटर्न ओन इकुटी 10.50 है, थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी है, रेट को देखते हुए और कमपनी की साइज को देखते हुए, फेस वेल्यू 1 रपे आ है, हिंडेल को और नेशनल अलुमिनियम इसकी पियर कम कमपनी जमानी जा सकती है, कमपनी अच्छे तिमाही और वार्षिक नतीजे पेश कर रही है, पैरमिटर्स भी अच्छे है, तीन वर्ष की CGR सेल ग्रोथ 26 परसेंट है, तीन वर्ष की कंपाउंड प्रोफिट ग्रोथ 49 परसेंट है, प्रोफिट ग्रोथ जो CGR प्राइस ग् शेर कैपिटल आठ क्रोड की है, रिजरब 65 क्रोड की है, बॉरिंग 48 क्रोड की है, प्रमोटर्स के पास 52.4% की इकुटी है, ठीक है, अच्छी है, FII 0.15% FII ने एंट्री ले ली है इसमें, पब्लिक 47.81% है, बिजनस मोडल और फंडामेंटल जचे हैं, कहीं कोई constant नजर नही आया, दाम ठाइस अरपे 50 पैसे हैं, P31 ज्यादा नहीं है, इसको आप ठीक मानके चलिए, करजा है जो 0.66% है डेट्ट विकुटी और 13.54% इसके शेर प्लेज भी है, यह शेर जल्दी ही आगे को बढ़ना चाहिए, बहुत अच्छी कमपनी है, इसकी मनेजमेंट बहुत अच्छी है, एक महिने में 35%, तीन महिने में 50%, एक साल में 176%, और पांस साल में 832% की रिटर्न दी है, एक साल की forecast 32 रपे है, जो forecasting कमपनी देती है, हमारी टीम ही शेर पर बुलिश है, हमने शेर को रिल्ज में 3-4 बार बताया है, हमारी टीम का नुमाने 40 रपे तक जल्दी जा सकता है, तो दोस्तों यह थे हमारी दो रिपोर्ट्स, दो छोटे शेरों पर, आप इनको अच्छी तरह से जांच लें, परक लें, और फिर इसम में आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, आपने वितियसला करकी राहे लेकर, तो दोस्तों आप हमारा वीडियो समय निकाल कर देखते हैं, इसके लिए आपका धरन्यवाद, शुक्रिया, थेंक्यू सो मच,